नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो चीमा जी का वीडियो है और चीमा जी बड़े परेशान है फिर से। उनका कहना है कि भाई ईरान ने कश्मीर को इग्नोर कर दिया। बताइए ऐसा क्यों हुआ भाई? तो चलिए, टॉपिक है कि Tarar talks on why Iran ignored Kashmir, no concrete agreement with Iran because of US sanctions. तो जी हाँ, बिल्कुल, पहली बात तो यह है कि शहबाज शरीफ ने चाल खेलकर ईरानी जो प्रेसिडेंट है रईसी, उनको कश्मीर पर जबरन बुलवाने के लिए चाल खेली। पहले वीडियो देखिए,
मैं आपका और ईरान के अवाम का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने हमेशा कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाई।
देख लिया वीडियो। रईसी साहब के चेहरे को देखकर आपको लगा ना कि भाई क्या बोल दिया इसने, कश्मीर का लेकर कुछ तो बोला जो एजेंडे में नहीं था। और बाद में वही हुआ, जो ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी हुई ईरान और पाकिस्तान की, उसमें कश्मीर का कहीं जिक्र नहीं था। मतलब रईसी ने साफ कहा कि भैया ये काम तुमने बहुत गलत किया है, कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। दूसरी खबर यह है कि पाकिस्तानी बड़े उछल रहे हैं, बड़े कूद रहे हैं कि जी ईरान के प्रेसिडेंट आए हैं और ऐसा है और वैसा है। और उसमें खेल ये होगा कि अमेरिका ने सीधे बोल दिया है कि बेटा ज्यादा उड़ो मत, तुम्हारे ऊपर सैंक्शंस की और ज्यादा तलवार लटक रही है। तो ये जो व्हाइट हाउस के डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट के जो प्रवक्ता हैं वेदांत पटेल, इंडियन मूल के हैं, उन्होंने क्या कहा इस पर जरा सुन लीजिए।
Let me say broadly, we advise anyone considering business deals with Iran to be aware of the potential risk of sanctions. Uh, but ultimately, the government of Pakistan um, can speak to their own uh, foreign policy pursuits.
तो आपको बात अब समझ में आ गई। इसके पहले ही अभी परसों ही अमेरिका ने तीन चीनी कंपनीज और एक बेलारूसियन कंपनी पर सैंक्शंस लगाए हैं जो पाकिस्तान को मिसाइल्स के पुर्जे, मिसाइल, मिसाइल बनाने में इस्तेमाल होने वाली मशीनरी उपलब्ध करा रहे थे। तो बड़ा झटका मिल गया है और भी झटके मिलने हैं। अब चलिए, अब इस पर तारड़ साहब और चीमा जी क्या बातचीत कर रहे हैं, आइए देखते हैं।
तारड़ साहब, सबसे पहली खबर तो ये है कि अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं उस हवाले से उन्होंने एक रिपोर्ट जारी कर दी है और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के अंदर मीडिया को हरास किया जाता है, माइनॉरिटीज़ को हरास किया जाता है। इंडिया का उन्होंने कोई लंबा चौड़ा जिक्र नहीं किया, मणिपुर का बस किया है। और तारड़ साहब, दूसरी तरफ अमेरिका के जो स्पोक्स पर्सन है स्टेट डिपार्टमेंट के, उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान जो है वो ईरान से ट्रेड करेगा तो उसकी आप इम्प्लीकेशंस भी समझ लीजिएगा, ये हमारा पैगाम है। और उन्होंने कहा कि अमरीकी ज़्यादा बड़े इन्वेस्टर हैं पाकिस्तान के अंदर, सो इन इन चीज़ों को ज़रूर देखें। तीसरी एक अहम बात यह है कि पाकिस्तान के एक सहाफ़ी हैं हामिद मीर साहब, वो नरेंद्र मोदी साहब की एक लफ्ज़ को कंफ्यूज कर गए हैं, जिस पे इंडिया और पाकिस्तान के मीडिया के लोगों के दरमियान एक बहस शुरू हो गई है, जिसमें नरेंद्र मोदी साहब कह रहे हैं अर्बन नक्सल्स की बात कर रहे हैं कांग्रेस के बारे में, तो हामिद मीर साहब उसको कंफ्यूज कर गए हैं एज अर्बन नस्ल, ठीक है जी, कि अरबी नस्ल जो है, तो वो कह रहे हैं एक तरफ जो अरबी हैं वो हम नरेंद्र मोदी साहब को बड़े हार डालते हैं, दूसरी तरफ वो आपको जो है वो कह रहे हैं कि जो अर्बन नस्ल के लोग इधर आए हुए हैं इंडिया के अंदर। सो इस पे भी तारड़ साहब जरा comment करें, ये कंफ्यूजन जो फैल रही है इस पे भी comment करें, और ये जो अमेरिका तारड़ साहब बार बार पाकिस्तान को प्रेशराइज कर रहा है, इस पे आप कैसे देखते हैं?
चीमा साहब, इस वक्त अब कुछ अरसा लगेगा, थोड़ा अरसा लगेगा कि सारी चीजें अनफोल्ड होगी, लेकिन इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर चीजें हो रही हैं वो उस पर बिल्कुल मैं समझता हूं ना सिर्फ पाकिस्तानी खुद कंफ्यूज है, पूरी दुनिया कंफ्यूज है। ईरानी सदर का दौरा एक बड़े सेंसिटिव हालात के अंदर, जबकि सबसे पहले तो दो महीने पहले आप खुद एक दूसरे के ऊपर मिसाइल दाग रहे थे और उसके बाद अभी तकरीबन हफ्ता पहले वो इसराइल के साथ और पूरे वेस्ट के साथ वो हालत जंग में है ईरान। फिर वो उनका पाकिस्तान आना, फिर उस वक्त उससे बिल्कुल हफ्ता पहले सऊदी डेलीगेशन आना और बहुत बड़ा डेलीगेशन आना, और उसके बाद आपके पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के अंदर तुर्की के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को उसका आना, चीफ ऑफ आर्मी का आना, फिर उसके बाद मियाँ साहब का चाइना चले जाना डार साहब के साथ, डार साहब को साथ लेके, जो उनके रिश्तेदार हैं, समधी हैं, लगता है फैमिली ट्रिप है, कुछ कहते हैं लोग इलाज कराने गए हैं, कुछ कहते हैं कि पैसों का बंदोबस्त करने गए हैं। खैर पैसे भी इलाज ही है, पैसा आ जाए वैसे सेहत वैसे ही ठीक हो जाती है। लेकिन चीमा साहब उसमें एक अजीब सा एक, और दूसरा आपके फाइनेंस मिनिस्टर वाशिंगटन डीसी में है, आप जिस स्पीड के साथ निकले हैं सारे लोग पैसे के लिए, खासकर हालात बड़े अजीब से हैं कि पता नहीं ये क्या है कि आपने कोई मुल्क छोड़ा नहीं है अभी तक। मेरा मकसद है कोई दो चार मुल्क के पीछे बचे हैं उनको भी बुला लेते हैं आप, यूरोप से भी पैसे आ सकते हैं, बल्कि यूरोप के हाई कमिश्नर से पीटीआई के लोग मिल रहे हैं। आपने देखा होगा कि आपके गौहर अयूब साहब, उमर अयूब साहब और गौहर साहब हैं, उनकी तस्वीर यूके की हाई कमीशन के साथ है। फिर आपने सारे चारों कोने कवर कर दिए हैं और हफ्ते दस दिन के अंदर बड़ा कंफ्यूजन सा है। अब ये देखें कि इसके रिजल्ट क्या निकलते हैं, लेकिन जो लोग पैसे ढूंढ रहे हैं उनका कोई ट्रैक रिकॉर्ड को इतना ये ठीक नहीं है कि पाकिस्तान के लिए इतना प्यार और वो भी हफ्ते के अंदर अंदर।
ईरान के साथ 10 बिलियन इधर से हो गया, 8 बिलियन आईएमएफ का हो गया, मियाँ साहब सीपैक के लिए को 50 बिलियन मांगने चले गए हैं, और तुर्की के साथ और सऊदी अरेबिया के साथ 5 बिलियन वहां से आ गया। मैं तो ये सौ डेढ़ सौ बिलियन आता नजर आ रहा है मुझे। मैं तो मैं तो कल रात सो ही नहीं सका चीमा साहब। मैं तो सोच रहा था कि अमेरिका छोड़ के सिटीजनशिप पाकिस्तान शिफ्ट हो जाऊं कि इतने डॉलरों की रेल पेल वहां पे, वो जो मुर्शिद कहा करते थे कि यहाँ पे
अरे तारड़ साहब यार, चलिए कुछ तो काम कर रहे हैं बेचारे। और अभी मुल्क के जैसे आपके हालात हैं पाकिस्तान के, उसमें उसको पैसों की ज़रूरत है, तो अगर ये लोग कुछ कोशिश कर भी रहे हैं तो इसको मुझे लगता है कि इसको सराहा जाना चाहिए। मतलब ठीक है मुल्क के हालात ख़राब हैं, अब बेचारे, अब हो सकता है कि अब लंबी प्लानिंग में इनको लग रहा होगा कि चलो यार कुछ तो ले आओ, उससे तो अपनी भी तो जेब भरेगी, कुछ थोड़ा बहुत खर्चा कर देंगे देश पर और कुछ अपनी जेब भी भर लेंगे। तो कम से कम अपनी जेब भरने के लिए भी तो अगर इतनी मेहनत कर रहे हैं तो उसमें कुछ तो मिल जाएगा यार यहाँ के निवासियों को, अब अपनी आबादी को कुछ तो दे देंगे, थोड़ा बहुत रिलीफ तो दे ही देंगे, थोड़ा बहुत तो देंगे।
गोरे आके लाइनों में लगेंगे जॉब ढूंढने के लिए, मुझे लगता है वक्त आ गया। जब 100 बिलियन डॉलर यकलख्त आएगा पाकिस्तान में तो चीमा साहब ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹਾਸੇ ਨਿਕਲਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਡੁੱਬੀਆਂ ਰਕਮਾਂ ਜੋ ਤਰ ਗਈਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ। लेकिन चीमा साहब एक हफ्ते के अंदर अंदर
डॉक्टर साहब हमारे इतनी कॉम्पिटेंट लीडरशिप है हमारी, तो फिर इन्ना को ते होने सी।
बड़ी कॉम्पिटेंट। मैं हैरान हूं, हफ्ते दस दिन के अंदर अंदर आपने सऊदी अरेबिया, ईरान, उसके बाद यूएसए, उसके बाद टर्की का आना, फिर चाइना जाना, मुल्क तो आपने छोड़ा ही को नहीं। पीछे जर्मनी, यूके, यूके जर्मनी बच गया, पता नहीं जर्मनी और फ्रांस हो सकता है कि एक भाई उधर गया दूसरा फ्रांस चला जाए शहबाज शरीफ साहब। लेकिन चीमा साहब इसमें से जो मैं देख रहा था, हम ज्यादातर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन होते हैं, उससे आगे क्लोजिंग तक हम नहीं पहुंच पाते। सऊदी डेलीगेशन आया है, सिर्फ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुए हैं, जिसमें पीछे खड़े हो जाते हैं वजीर आजम साहब और सुर्खियां बस बन जाती हैं कि पांच बिलियन इधरों आ गया, दस बिलियन इधर आ गया।
यही बात है।
कौम हंस पड़ती है, जिस तरह वो लतीफा है, वो कहते हैं ਹਾਸੇ ਤੇ ਨਿਕਲਣੇ ਨੇ ਡੁੱਬੀਆਂ ਰਕਮਾਂ ਜੋ ਤਰ ਗਈਆਂ। लेकिन एक रिजल्ट जीरो है, रिजल्ट जीरो। कौम जिहाद के चक्कर में है और ऊपर को पांच हजार लोग जाने, मैंने जिसको आपको मिसाल दी है, वो सारी दुनिया के चक्कर लगा रहे हैं कि पैसे मंगा। आज एक और खबर भी आ गई है, बल्कि उसके ऊपर लोगों ने ट्वीट भी कि मुर्शिद पाक जिन्होंने आते ही वजीर आजम हाउस की भैंसें और गाड़ियां बेच दी थी, उनके हेलीकॉप्टर का खर्चा अट्ठानवे करोड़ के पता नब्बे करोड़ था और एक अरब के करीब आ, उनका था, जहां जो हेलीकॉप्टर के ऊपर वो बनी गाला के आसपास फिरते रहते थे, घूमते रहते थे, उसके ऊपर सैर करते रहते थे। मैं वो मुर्शिद जो थे उनका आज वो भी आज सामने आ चुका है। और मिली जुली खबरें अजीब सी आ रही हैं। कुछ कह रहे हैं कि पीटीआई को दो एनआरओ ऊपर नीचे मिल चुके हैं, ईसीएल से नाम उनके निकाल दिए गए हैं कि ताकि ये लोग भाग जाएं यहाँ से। अब वहां देखते हैं कौन कौन भागते हैं उनमें से।
और दूसरा चीमा साहब, इकानमी के लिहाज से अभी तक कोई ख़ास ऑन ग्राउंड रियलिटी अभी तक चीज़ मेच्योर होती नज़र नहीं आ रही है अगर देखा जाए तो। अब देखें, लेकिन इसके ऑप्टिक्स जो है, जो सबसे पहले जो मुझे एक थोड़ा सा एतराज़ था मैं मेंशन करना चाहूंगा। एतराज़ ये था कि एक तो जब ईरान के सदर आए हैं उन्हें रिसीव करने के लिए कोई एयरपोर्ट पे नहीं गया, इंक्लूडिंग डार साहब। ये मैं समझता हूं कि इस फेलियर ऑफ your diplomatic understanding और आपके वो उसमें। और दूसरी जो खब जो मेरी नज़र में तशवीश है, जो कि फिर वही बात आती है, इनके एडवाइजर पता नहीं कौन है, कि शहबाज शरीफ साहब ने अपनी स्पीच के अंदर कश्मीर का जिक्र किया, ईरानी सदर ने उसके बारे में कमेंट्स तक नहीं दी। तो ये आपकी इससे पहले अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए थी कि मैं कश्मीर के बारे में कहूंगा तो आप उस पर रिएक्ट करेंगे या नहीं करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो आप भी इज्तनाब करते। लेकिन ये मुझे लगा है कि उन्होंने आपके आपके जमीन के ऊपर आके आपको स्नब किया है, लेकिन दिस इज डिप्लोमेटिक फेलियर। तो पता नहीं क्या बात है।
तारड़ साहब, ये तो सारी अरब दुनिया ही अब पाकिस्तान को कह रही है कि कश्मीर भूल जाओ और कारोबार की बात करो, ये अब आपके बस का बात नहीं है। ऐसे नहीं है तारड़ साहब ये?
चीमा साहब देखें दो चीजें, ये कश्मीर का मसला, परवेज मुशर्रफ, मैं उन, उनका बहुत बड़ा फैन हूँ, इवन देन कि he was a military dictator और मैं स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, लेकिन स्टिल मैं ये बिलीव करता हूँ अकॉर्डिंग टू माई एजुकेशन और सिस्टम्स ऑफ गवर्नमेंट्स के बारे में पढ़ना कि जहां पे लोग जाहिल हों, जहां पे लोग नेशनलिज्म ना हो, वहां पे हमेशा सिंसियर डिक्टेटरशिप या फिर सिंसियर मोनार्की जो है वो उस सर्कमस्टांसेस में तरक्की कर पाते हैं। He was a sort of a sincere dictator uh, in Pakistan. वो he was very close to resolve the Kashmir issue, he was very close, लेकिन जाके मेरा ख्याल है वहां पे भी भारत के अंदर और अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी थी कि स्टेटस को जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उस पार आप रहें इस पार हम रहेंगे, ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी थी, लेकिन सम how that वो प्लान जो है डिरेल हो चुका है। आ, लेकिन हम अब उससे आगे बढ़ नहीं रहे हैं, पता नहीं क्या वजह है। मेरी बड़े सीनियर लोगों से बात हुई है, कोई मुझे उसमें से कोई उम्मीद की किरण नजर नहीं आई, पता नहीं क्या बात है। हालांकि इस वक्त आपके पहले सोचा जाता था, एक कॉन्सेप्ट था कि पाकिस्तान में अगर कश्मीर का मसला जिंदा ना रहे तो सात लाख की फौज रखने का जवाब नहीं होगा, लेकिन अब तो आपका जो दूसरा बॉर्डर है अफगानिस्तान, वो भी कश्मीर से बड़ा मसला बन चुका है आपके लिए। अगर आप सोचें तो सात लाख फौज को वहां एंगेज करके आप उसको भी कंट्रोल कर लें तो बहुत बड़ी बात है। मेरे ख्याल में आपको पाकिस्तान को चाहिए मूविंग फॉरवर्ड। मूविंग फॉरवर्ड से मुराद ये होता है कि चलें, मैं कहता हूं आपका इशू है, चाइना और इंडिया का भी तो आपस में इशू है, पूरी स्टेट का इशू है उनका भी, लेकिन ट्रेड जारी है, लेकिन डायलॉग जारी है, उनके मीटिंग्स भी होती होती हैं, साइड लाइंस पे भी मीटिंग होती है, लेकिन पता नहीं आप you have become a non workable country, और ना सिर्फ इनके साथ कई और ममालिक के साथ भी आपके हालात बिल्कुल इसी तरह के हैं।
आप अमेरिका के साथ मुझे तो समझ नहीं आती आपके क्या रिलेशनशिप है, जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे कि वो आपके ऊपर सैंक्शंस लगाने के लिए वो तैयार होकर बैठे हैं, साथ दूसरी साइड पे आठ बिलियन डॉलर आप उनसे आईएमएफ का पैकेज भी लेने के लिए तैयार हैं, फिर आप उसी वेस्टर्न सिविलाइजेशन से इन्वायरमेंट के खिलाफ जो पैसे के हम विक्टिम हैं, हालांकि वो पैसे पाकिस्तान नहीं पहुंचेंगे, सिंध के अंदर नहीं जाने, फासला ही बहुत है, अमेरिका से पैसे पैदल चल के पाकिस्तान नहीं पहुंच सकते जिस तरह के माजी के अंदर हुआ है, वो रास्ते में रुक जाएंगे कहीं यूरोप या दुबई से आगे तो बिल्कुल पता नहीं क्या जाल लगा दिया आपने कि दुबई से आगे पैसा पाकिस्तान जाता ही नहीं है। तो वो आपको पैकेज मिल रहा है वॉशिंगटन डीसी से, मैं हैरान हूँ, उधर से आप डेलीगेशन चाइना चला गया पैसे लेने के लिए, उसके बाद सऊदी अरेबिया को आपने सारा कंट्री दिखा दिया कि जो मर्जी पसंद आए आप लें, ये लूट सेल है। पीआईए भी आप दिखा रहे हैं बार बार उनको, और स्टील मिल भी दिखा रहे हैं आप बार बार उनको, आप अपनी पहाड़ियां दिखा रहे हैं जिसके नीचे मिनरल्स हैं वो भी आप फॉर सेल आपने लगा दी हैं। अब देखें, लेकिन मैंने आपको पिछले शायद ब्लॉग में कहा था कि I haven't seen a country और not a country, अब कंट्री के तो नहीं है हालात, क्योंकि कंट्री का क्या कसूर है, कंट्री चलाने वालों का कसूर है। मैंने दुनिया में कोई ऐसी कौम नहीं देखी जो अपने कपड़े बेचकर जो है वो जश्न मनाए, कि देखो जी हम कितने अमीर होने जा रहे हैं, अपने कपड़ों को आग लगा के तो खुशियां जश्न मनाए, तो कर्जे ले लेके तो आप जश्न मनाएं, कर्जों के कर्जों की किस्तें देने के लिए कर्जे लें। तो मेरा मकसद है आप आ, मैं मैं भी बल्कि चीमा साहब अगले आप सेगमेंट में आपके साथ श्रीलंका के वज़ीर आज़म के बारे में बात करूंगा जो इस वक्त श्रीलंका को चला रहे हैं कि किस तरीके से what kind of steps they are taking अपने पांव पे खड़े होने के लिए, क्या क्या स्टेप्स ले रहे हैं। आप अभी तक आपकी सोच भी नहीं अभी तक उस जगह पहुंची। मेरे लिए अभी तक सरप्राइज है कि who is running your country, कौन आपका मुल्क चला कौन रहा है और जो चला रहे हैं उनके एडवाइजर कौन है। मेरे मेरे अभी तक I can not understand कि क्या हो रहा है आपके कंट्री के अंदर। आप मेरे ख्याल में हर बंदा ही कंफ्यूज है, जो चला रहे हैं कंट्री वो भी मुझे लग रहा है कंफ्यूज है, उन्हें पता ही नहीं है। वो अभी तक मुर्शद के पा, मुर्शद पाक के झंडर से ही उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे। अभी पीटीआई के 9 मई के हादसे को अभी तक उसे they can not move forward with it, उससे आगे ही नहीं चल पा रहे। जुडिशरी भी आप हालात देख लें कि बावन मिनट के अंदर अगले दिन बावन केसेस खत्म कर दिए गए हैं पेशावर हाई कोर्ट में। उससे पहले आ, हमारे बंदियाल साहब के दास्ताने थी, मेरा मकसद है। उससे पहले आप जेल के हालात देख लें जो मुर्शद पाक के वहां पे ललित लले हैं, वो तो मेरा मैरियट जेल आज तक मैंने नहीं देखी कि सरीना जेल, सरीना पता नहीं जेल के बिजनेस में आ गई है, जेल ने सरीना के बिजनेस में आ गई है। मेरी समझ से बाहर है कि how the country has been been operated. और लेकिन अब लग ये रहा है कि शायद रिलीफ मिलनी शुरू हो चुकी है, एनआरओ पीछे से शुरू हो गया। मैंने कल की मैं, जो मैं मेरी पाकिस्तान में कुछ दोस्तों से बात हुई थी, उन्होंने कहा मामला तो कुछ सेटल हो रहे हैं, लेकिन कंफ्यूजन ये है कि मुर्शिद पाक की गारंटी कौन देगा। मैंने फौरन यहाँ बैठे वॉशिंगटन डीसी में मुझे अंदाजा था कि बीबी बुशरा, मेरे ख्याल में तो आपकी एस्टेब्लिशमेंट या दूसरे अदारों को खान साहब से तो बात भी नहीं करनी चाहिए, बात करें बुशरा बीबी से, जिनके हुक्म पे सारा कुछ वो करते हैं, जिनके हुक्म के ऊपर उस्मान बुजदार आया था, जिसके हुक्म पर एन से इमरान और एन से अली अमीन पिक किए गए हैं, उनसे बात करें। भाई आप बताएं एन से कोई किसके साथ बात करें? तो क्योंकि मुर्शिद पाक पहले गुजर खान के एक पीर के पास मुरीद थे उनके, उससे पहले, और फिर दूसरी दफा वो मुरीद हो गए बीबी बुशरा के। तो अब वो मेरा ख्याल है कि मुरीद के साथ मुरीद के साथ डिस्कशन करने से पहले या डील बनाने से पहले, my humble request, why don't you go to the original source, madam Bushra के साथ बैठें और डिस्कस करें कि हम 200 काले बकरों का नजराना पेश करना चाहते हैं और प्लीज दम दरूद करें पाकिस्तान के ऊपर और रहम फरमाएं पाकिस्तान।
ये बात तो सही है कि इमरान खान तो बुशरा बीबी के इशारों पर ही नाचते हैं। अब पीटीआई वालों को ये बात बुरी लगेगी, लेकिन देखो बात तो सच्ची है, बात तो ये सच्ची है।
तारड़ साहब वैसे तारड़ साहब ये ऐसी तो बात वैसे पता नहीं, अभी तो हमारे ऊपर सैंक्शंस भी कोई नहीं लगी कि हमारे ऊपर ये हालात है। तारड़ साहब ये अमेरिका पे बताइएगा ज़रा, कमेंट करें, अमेरिकी खुद अपनी यूनिवर्सिटियों में लोगों को जो है प्रोटेस्ट नहीं करने दे रहे और हमें ये कह रहे हैं कि जनाब आपके राइट्स खराब हैं। तो तारड़ साहब ये चीनी बोल लेते हैं, इंडियन बोल लेते हैं अमेरिका को, पाकिस्तान क्यों नहीं बोल लेता अमेरिका को?
देखिए चाइना अमेरिका से आईएमएफ का पैकेज थोड़ी ले रहा है, इंडिया भी आईएमएफ का पैकेज नहीं ले रहा है। आपने मिन्नतें तरले करने होते हैं। आप तो कुछ स्टेटमेंट फॉरेन ऑफिस, मैडम ज़हरा बलोच जो है, मुझे कई दफा बड़ा तरस आता है उनके ऊपर, वो पता नहीं वो आईएमएफ वालों की फोटो सामने रख के कुछ स्टेटमेंट बोल रही होती है कि इन्होंने भाईजान माइंड ना कर जाने। तो चीमा साहब देखिए ना, जो आप अगर खुद सोचें जिस तरीके आपने किस मुल्क के पैसे नहीं देने, आपने दुनिया के, मेरा ख्याल है सोमालिया और यमन के पैसे आपने नहीं देने और इराक के शायद या लीबिया के, बाकी तो सब मुल्कों के आपने पैसे देने। तो जब ये हालात हों तो आप कहते हैं फॉरेन पॉलिसी अखा करेंगे ना। देखे ना, भारत ने रशिया से तेल लिया, उसको रिफाइन करके अमेरिका को बेचा जिनकी सैंक्शंस थी। भारत ने ईरान से तेल लिया और हमारे कई लोग जो टीवीयों के ऊपर बैठ के कह देते हैं जी देखें भारत तेल ले रहा है ईरान से, तो हमारी पाइपलाइन क्यों नहीं आती? तो आठ बिलियन मांग रहे हैं आईएमएफ के पैरां च पे ने।
वो मिन्नतें तो नहीं कर रहे ना, रगड़ तो रगड़ वो माफिया तो नहीं मांग रहे अमेरिका से वो। वो तो अब अपने पाँव पे खड़े, वो लोगों को पैसे, वो कंट्रीज को खुद एड्स और कर्जे देते हैं। बांग्लादेश को देख लें, मालदीव को देख लें, भारत पैसे देता है, नेपाल को देता है पैसे, उनकी मदद करता है। बल्कि उनके उनके पढ़े उनका इस वक्त बीजेपी का जो मैनिफेस्टो है, वो जिस तरीके से कहते हैं पड़ोसियों की मदद करते हैं, we are first responder in the neighbourhood. तो आप कहते हैं यार कैसे क्यों भारत के साथ अपने आप को तुम आप ये छोड़ दो, ये गलत सोचे तुम्हारी। वो आपसे पचास सौ साल आगे जा चुके हैं। वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगले दिन वो देख लिया सोमनाथ साहब का जो दूसरा आया था, उनकी स्टेटमेंट अगले दिन उन्होंने कहा जब तक भारतीय लैंड नहीं करते चांद के ऊपर, will keep sending और अपने वहां पे हम तजर्बात करते रहेंगे। उनकी उनकी सोच और है, उनकी इकोनॉमी देखें, उनके फॉरेन रिजर्व देखें, उनकी सोच, how dare you even compare yourself with them. आप छोड़ देंगे आते हैं, बल्कि आप, आप बल्कि छोटे, अब तो वो आपका नाम भी नहीं लेते, आपका नाम लेना वो समझते हैं हमारी बेइज्जती। आप देख लें ना, मोदी साहब आपका नाम लेते हैं ना, आपका डॉक्टर जयशंकर नाम लेते हैं ना, राजनाथ, कोई भी नहीं। वो धमकी दे लेते हैं, वो कहते हैं ऐसी इंज कर देंगे, घुस के मार ले, लेकिन आपका नाम नहीं लेते क्योंकि वो समझते हैं कि it's not worth it, you are not you are not a competition to begin with.
ये बात तो सही है यार, वैसे कोई कंपेयर नहीं है। अगर आप इकोनॉमी पे देखें तो कहाँ आप साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर की इकोनॉमी, कहाँ हम चार हज़ार प्लस बिलियन डॉलर की इकोनॉमी, समझ रहे हैं? कोई कंपैरिजन नहीं है। अगर आप फॉरेक्स रिजर्व पे देखें, आप कहाँ आप सात आठ बिलियन डॉलर की आपका आपका जो है फॉरेक्स रिजर्व है, कहाँ हमारा साढ़े छः सौ बिलियन डॉलर के करीब का रिजर्व है। हालांकि अभी मैंने देखा कि उसमें बहुत बड़ी गिरावट भी आई है, बीस अट्ठाईस शायद बिलियन डॉलर्स गिर भी गए हैं, तो हो सकता है कुछ खरीदारी बेचारी में हुआ होगा, कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट, लेकिन फिर भी करीब करीब साढ़े छः सौ बिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व तो पड़ा है हमारे पास। कंपैरिजन है, हम चांद पर हैं, हमारा झंडा चांद पर है और आपके झंडे पर चांद है। आप फर्क महसूस कर, करिए इस बात का, फर्क महसूस कीजिए। हमारे जो आईआईटी है वो दुनिया भर के टॉप के इंस्टीट्यूट्स में शामिल है, वो टॉप का कॉलेज है, वो अभी रैंकिंग आई है उसमें टॉप कॉलेजेस में वो भी है, शायद टॉप फिफ्टी में है या पता नहीं टॉप टेन में है, कुछ ऐसा है। आपका कोई एक कॉलेज बता दीजिए, यूनिवर्सिटी बता दीजिए। वो छोड़िए, जो एप्पल के स्टोर खुले हमारे दो स्टोर मुंबई में और दिल्ली में, उन दोनों ने पूरी दुनिया में जितने भी एप्पल स्टोर हैं उनमें बाजी मार ली है मोबाइल बेचने में या एप्पल का सामान बेचने में। टॉप परफॉर्मर है।
दुनिया भर में। पैसा समझ रहे हैं सर, पैसा समझ रहे हैं इंडियंस के पास, एहसास कीजिए ये जो स्टोर्स हैं वो इंडिया के हैं और इंडिया के लोगों ने खरीदे हैं वहां से सामान, और वो दुनिया भर में टॉप परफॉर्मर बन गया है दोनों स्टोर मिलके। तो एप्पल ने फैसला किया कि तीन और स्टोर खोलेंगे अब, बेंगलुरु में, नोएडा में और पुणे में। नोएडा मतलब जहां मैं रहता हूं। तीन स्टोर और खुलने जा रहे हैं भारत में एप्पल के, टोटल हो जाएंगे पांच। मनी बॉस, आप कहते हो ना कि भारत के लोग गरीब हैं, देख लो भारत के लोग गरीब हैं कि अमीर हैं। अभी भी आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है पाकिस्तानियों। <laughs>
फिर पता नहीं फिर लोग हमारे फिर देखिए ना, जब तक चीमा साहब आप नेशनलिस्ट नहीं होंगे, जब तक कोई पाकिस्तानी पाकिस्तानी बन के नहीं सोचेगा, ये मुल्क नहीं चल सकेगा आगे। जो ये चले हुए कारतूस आप जो रख के फिर रहे हैं ना, ये चले हुए कारतूस सारे के सारे, ये वो कहते हैं इन तेलों में इन तेलों में तेल नहीं, ये आप you are your direction hasn't been fixed yet, you you आपकी गाड़ी को अभी तक सड़क पे लाया ही नहीं गया, ट्रैक पे नहीं लाया। आपकी गाड़ी अभी इधर उधर एक गड्ढे से निकलती है दूसरे में गिर जाती है, दूसरे से निकलती है तीसरे में गिर जाती है। आपके अंदर अभी तक वो जो फंडामेंटल इश्यूज हैं उनको किसी ने, और फंडामेंटल इश्यूज आपके दहशतगर्दी है, करप्शन है और एक्सपोर्ट इंपोर्ट और आपकी इकानमी है, उसके ऊपर तवज्जो ही नहीं आप किसी की कोई तवज्जो, कोई भी।
बिल्कुल सही बात कही है ना, एक गड्ढे से निकलते हैं दूसरे गड्ढे में जाते हैं, क्योंकि ये गड्ढे भी आपके ही खोदे हुए हैं, मतलब पाकिस्तानियों के खोदे हुए हैं। पाकिस्तानियों से बस बड़ी बड़ी बातें करवा लो, हवा में बातें करवा लो, दैट्स इट। अभी आईएमएफ की रिपोर्ट आई है, दुनिया की नंबर फोर्थ इकॉनमी बनने में ज्यादा टाइम नहीं है हमें, जापान को बीट करने वाले हैं हम बहुत जल्द, अगले दो से तीन साल में सर फोर्थ इकॉनमी बन जाएंगे हम दुनिया की। लेकिन हमें यहीं रुकना नहीं है, हमें आगे बढ़ना है सर। हमारी कोशिश है कि हम दुनिया की नंबर वन इकॉनमी बन जाएं। ठीक है, चालीस साल लगेंगे, लेकिन बनेंगे तो सही चालीस साल बाद। आज टारगेट लेके चलेंगे तब तो अचीव कर पाएंगे। और रही बात इन्होंने कौम बनने की, पैट्रियट होने की, नेशनलिज्म दिखाने की, तो एक इंटरनेशनल सर्वे हुआ है, इंटरनेशनल सर्वे, जिसमें देश में लोगों से पूछा गया अलग अलग देशों में कि भाई अगर जरूरत पड़े तो क्या आप अपने देश के लिए लड़ने जाएंगे, बॉर्डर पर लड़ेंगे, वॉर में जाएंगे, युद्ध में लड़ेंगे? भारत के लोगों ने सबसे ज्यादा नियर अबाउट 80% लोगों ने कहा भारत के कि यस, जरूरत पड़ेगी तो हम चले जाएंगे बॉर्डर पर लड़ने। यह होता है नेशनलिज्म सर, नंबर वन पर है उस सर्वे में भारत।
तो भारतीयों का नेशनलिज्म कोई पकड़ा नहीं सकता। आप सोचिए, जब पैंसठ की लड़ाई चल रही थी, 65 की जब वॉर थी, तो उस समय हमारे पास पैसे नहीं थे। तब हमारे पीएम थे ना लाल बहादुर शास्त्री जी, उन्होंने कहा था कि एक टाइम का खाना छोड़ दीजिए। देश के लोगों ने एक टाइम का खाना छोड़ दिया। आप समझ रहे हैं भारतीयों के, भारतीय क्यों कहते हैं कि हमारे लिए हमारा देश सबसे पहले है। ये वो नेशनलिज्म है। तो पैंसठ की लड़ाई में भी नेशनलिज्म दिखी थी, आज भी दिख रही है पचास साल बाद भी। ये फर्क है माइंडसेट का, ये फर्क है हमें हमारे देश से प्यार का, हमारी मिट्टी से प्यार का। और ये पाकिस्तानी कभी नहीं पा सकते, ये पाकिस्तानी कभी नहीं पा सकते, क्योंकि पाकिस्तानियों को मिट्टी से कभी प्यार नहीं रहा। अगर प्यार रहता ना तो बंटवारा ही नहीं करते कभी। वैसे मैं फिर कहता हूं कि बंटवारा हो गया, बहुत अच्छा हो गया, वरना आज अगर ये यही पाकिस्तानी होते ना, ये अगर हमारे साथ रहते तो भाई ये तो बढ़ने ही नहीं देते, ये तो पकड़ के डुबा देते हमें अंदर, जिस तरह खुद डूबे हैं 76 इयर्स में। और कहते हैं कि जी जम्मू कश्मीर को आजाद कर दो। जो खुद आजाद होकर 76 इयर्स में गड्ढे में डूबे पड़े हैं, वो दूसरों को भी गड्ढे में डुबाना चाहते हैं कि मैं तो डूबा ही हूं, तुम्हें भी डुबाऊंगा मैं। कश्मीरी समझ गए सर, चूराना नहीं चलेगा। अब वो उधर वाले जो आपके कब्जे में है, पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर में, वो लोग भी समझने लगे हैं, इसलिए आवाजें उठने लगी है ना। अभी देखते रहिए, हमारा प्रोसेस थोड़ा स्लो होता है बट सॉलिड होता है। हम रातों रात रिजल्ट नहीं बदलते हैं, आराम आराम से धीरे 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 करके। हमें पता होता है कि हमें गोल अचीव करना है, तो इसलिए हम खरगोश वाली दौड़ नहीं करते, हम कछुए वाली दौड़ करते हैं, लेकिन सॉलिड। आप बताएं comment करके कैसा लगा वीडियो। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।